C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-15 है Thos Aakaron ka Chitran. पृष्ठ 293। 15.1 भूमिका, Tal Aakrutiyan और ठोस आकार। इस अध्याय में आप अब तक देखी गई आकृतियों को उनकी विमाओं के रूप में यानी डायमेंशंस वर्गीकृत करेंगे। अपने दैनिक जीवन में हम अपने परिवेश से विभिन्न आकारों की अनेक वस्तुएं देखते हैं, जैसे पुस्तकें, गेंदें, आइसक्रीम शंकु इत्यादि। अधिकांशतः इन सभी वस्तुओं में एक बात सर्वनिष्ठ यानी कॉमन है, वह यह है कि इनमें से प्रत्येक की कुछ लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई या गहराई है। इसी कारण ये सभी स्थान घेरते हैं और इनकी तीन विमाएं हैं। इसीलिए ये Trivimiya Aakar यानी थ्री डायमेंशनल शेप्स कहलाते हैं। क्या आपको पिछली कक्षाओं में देखे गए कुछ Trivimiya आकारों यानी ठोस आकारों के बारे में याद है? प्रयास कीजिए। आकारों का नामों से मिलान यानी मैच कीजिए। यहाँ 1 से 6 तक अलग-अलग आकार दिए गए हैं और ए से एफ तक अलग-अलग नाम दिए गए हैं। आकृति 15.1 में आपको इन आकारों का नामों से मिलान करवाना है। आकार हैं बेलन, गोला, घनाभ, घन, शंकु, पिरामिड। ए से एफ तक ये नाम दिए गए हैं। ए घनाभ, बी बेलन, सी घन, डी गोला, ई पिरामिड, एफ शंकु। पृष्ठ 294। उपरोक्त में से प्रत्येक आकार जैसी कुछ वस्तुओं की पहचान करने का प्रयत्न कीजिए। इसी प्रकार के तर्क द्वारा हम कह सकते हैं कि एक कागज पर खींची जा सकने वाली आकृतियों यानी जिनकी केवल लंबाई और चौड़ाई होती है को द्विविमीय यानी टू डायमेंशनल या तल कहना चाहिए। हम दो विमाओं की कुछ आकृतियों को पिछली कक्षाओं में भी देख चुके हैं।
द्विविमीय आकृतियों का नामों के साथ मिलान कीजिए। आकृति पंद्रह दशमलव दो। यहाँ एक से पाँच तक अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं। आयत, वृत्त, त्रिभुज, वर्ग, चतुर्भुज। ए से ई तक आकृतियों के नाम दिए गए हैं। ए वृत्त, बी आयत, सी वर्ग, डी चतुर्भुज, ई त्रिभुज। टिप्पणी: हम संक्षेप में द्विविमीय को 2D और त्रिविमीय को 3D लिख सकते हैं। पंद्रह दशमलव दो। Phalak, किनारे और shirsh. क्या आपको पहले पढ़े हुए Thos Aakaron के फलकों, शीर्षों और किनारों के बारे में कुछ याद है? यहाँ एक घन के लिए इन्हें दिखाया गया है। आकृति पंद्रह दशमलव तीन। एक घन के तीन अलग-अलग आयाम दिखाए गए हैं। पहले भाग में shirsh, दूसरे भाग में किनारे, तीसरे भाग में Phalak. घन के आठ कोने उसके shirsh यानी वर्टिसीज हैं। घन के ढांचे को बनाने वाले बारह रेखाखंड उसके किनारे या कोर यानी एजेस कहलाते हैं। छह सपाट वर्गाकार पृष्ठ जो घन की खाल या त्वचा हैं, उसके Phalak यानी फेसेस कहलाते हैं। पृष्ठ दो सौ पिचानवे। इन्हें कीजिए। निम्नलिखित सारणी को पूरा कीजिए। सारणी पंद्रह दशमलव एक। यहाँ सारणी में पाँच स्तंभ दिए गए हैं। पहले स्तंभ में Phalak यानी एफ, किनारे यानी ई और shirsh यानी वी को बताना है। दूसरे, तीसरे, चौथे और पाँचवें स्तंभ में चार अलग-अलग Thos aakar दिए गए हैं। पहले दो Thos Aakaron में shirsh, Phalak और Kinara बताया गया है। बाकी दो आकारों के लिए आपको शेष सारणी को पूरा करना है। Phalak छह, चार, डैश डैश, किनारे बारह, डैश डैश डैश, shirsh आठ, चार, डैश डैश।
क्या आप देख सकते हैं कि द्विविमीय आकृतियों के रूप में Trivimiya Aakaron के फलकों की पहचान की जा सकती है? उदाहरणार्थ, एक बेलन के दो Phalak ऐसे हैं जो वृत्त हैं तथा दर्शाए गए पिरामिड के Phalak त्रिभुज हैं। अब हम यह देखने का प्रयत्न करेंगे कि किस प्रकार कुछ 3D आकारों को 2D आकृतियों अर्थात कागज पर को चित्रीय रूप से निरूपित किया जा सकता है। ऐसा करने के लिए हम त्रिविमीय वस्तुओं से निकटतम रूप से परिचित होना चाहेंगे। आइए इन वस्तुओं को उनसे बनाने का प्रयास करें जो इनके जाल यानी नेट कहलाते हैं। पंद्रह दशमलव तीन थ्री डी आकार बनाने के लिए जाल यानी नेट। एक गत्ते का बक्सा यानी बॉक्स लीजिए। इसको कुछ किनारों के अनुदिश काटकर सपाट यानी फ्लैट बना लीजिए। अब आपके पास इस बक्से का जाल है। जाल 2D में एक प्रकार का ऐसा ढांचा या रूपरेखा होता है। आकृति पंद्रह दशमलव चार एक, जिसे मोड़ने पर आकृति पंद्रह दशमलव चार दो परिणाम स्वरूप एक 3D आकार प्राप्त हो जाता है। आकृति पंद्रह दशमलव चार तीन। आकृति पंद्रह दशमलव चार में भाग एक, दो, तीन में बक्से के जाल को दिखाया गया है। पृष्ठ दो सौ छियानवे। आकृति पंद्रह दशमलव पाँच दी गई है। यहाँ आपने किनारों को उपयुक्त रूप से पृथक करके एक जाल प्राप्त किया है। क्या इसकी विपरीत प्रक्रिया संभव है? यहाँ एक बक्से के जाल का प्रतिरूप दिया है। आकृति पंद्रह दशमलव पाँच। इसका प्रतिरूप बनाकर उसका विस्तार यानी एनलार्ज कर लीजिए। फिर इसे उपयुक्त प्रकार से मोड़कर और चिपकाकर एक बक्सा बनाइए। आप उपयुक्त इकाइयों या मात्रकों यानी यूनिट्स का प्रयोग कर सकते हैं। प्राप्त बक्सा एक ठोस है। यह घनाभ यानी क्यूबॉइड के आकार की एक 3D वस्तु है। इसी प्रकार आप एक शंकु को उसके तिर्यक पृष्ठ के अनुदिश एक पतली पट्टी या झिरी काटकर इसका जाल प्राप्त कर सकते हैं। आकृति पंद्रह दशमलव छह।
आकृति में शंकु का जाल प्राप्त करना दिखाया गया है। एक रेखा दी गई है जिस पर लिखा है, यहाँ से काटिए। भिन्न-भिन्न आकारों के लिए भिन्न-भिन्न जाल होते हैं। दिए हुए जालों के प्रतिरूप बनाइए और उनका विस्तार कीजिए अथवा दिए हुए जालों के विस्तारित रूपों के प्रतिरूप बनाइए। आकृति पंद्रह दशमलव सात। फिर इनके नीचे लिखे थ्री डी आकारों को बनाने का प्रयास कीजिए। आप गत्ते की पतली पट्टियाँ लेकर और उन्हें कागज के क्लिपों यानी क्लिप्स से बांधकर आकारों के ढांचे भी बनाना चाह सकते हैं। आकृति पंद्रह दशमलव सात में अलग-अलग Thos Aakaron के जालों के प्रतिरूप दिए गए हैं। घन, बेलन, शंकु। हम गिजा मिस्र में हैं के ग्रेट पिरामिड आकृति पंद्रह दशमलव आठ के प्रकार के पिरामिड के लिए भी जाल बनाने का प्रयास कर सकते हैं। इस पिरामिड का आधार एक वर्ग है तथा चारों भुजाओं पर त्रिभुज बने हुए हैं। देखिए कि क्या आप दिए हुए जाल आकृति पंद्रह दशमलव नौ से इस पिरामिड को बना सकते हैं। आकृति पंद्रह दशमलव आठ में ग्रेट पिरामिड दिखाया गया है और आकृति पंद्रह दशमलव नौ में पिरामिड का जाल दिया गया है। पृष्ठ दो सौ सत्तानवे। प्रयास कीजिए। यहाँ आप चार जालों को देख रहे हैं। आकृति पंद्रह दशमलव एक शून्य। एक चतुष्फलक यानी टेट्राहेड्रन बनाने के लिए इनमें से दो जाल सही हैं। देखिए कि क्या आप यह ज्ञात कर सकते हैं कि किन किन जालों से चतुष्फलक बन सकता है। प्रश्नावली पंद्रह दशमलव एक। एक, उन जालों को पहचानिए जिनका प्रयोग करके आप घनों को बना सकते हैं। इन जालों के प्रतिरूप काटकर ऐसा करने का प्रयास कीजिए। यहाँ भाग एक से छह तक अलग-अलग जाल दिए गए हैं। दो, पासे यानी डाइस ऐसे घन होते हैं जिनके प्रत्येक Phalak पर बिंदु यानी डॉट्स अंकित होते हैं। एक पासे के सम्मुख फलकों पर अंकित बिंदुओं की संख्याओं का योग सदैव सात होता है। यहाँ पासे यानी घनों को बनाने के लिए दो जाल दिए जा रहे हैं। प्रत्येक वर्ग में लिखी संख्या उस बक्से के बिंदुओं को दर्शाती है। यह याद रखते हुए कि पासे के सम्मुख फलकों की संख्याओं का योग सदैव सात होता है, रिक्त स्थानों पर उपयुक्त संख्याएँ लिखिए। पृष्ठ दो सौ अट्ठानवे।
तीन, क्या यह पासे के लिए एक जाल हो सकता है? अपने उत्तर को स्पष्ट कीजिए। चार, यहाँ एक घन बनाने के लिए एक अधूरा जाल दिया गया है। इसको कम से कम दो विभिन्न विधियों से पूरा कीजिए। याद रखिए कि घन के छह Phalak होते हैं। यहाँ इस जाल में कितने Phalak दिए हुए हैं? दो पृथक पृथक चित्र दीजिए। कार्य को सरल बनाने के लिए आप वर्गांकित कागज़ का प्रयोग कर सकते हैं। पाँच, जालों को उपयुक्त ठोसों से मिलान कीजिए। यहाँ ए से डी तक चार अलग-अलग Thos aakar दिए गए हैं और एक से चार तक चार अलग-अलग जाल दिए गए हैं। Thos aakar हैं घन, बेलन, पिरामिड और शंकु। यह खेल खेलिए। आप और आपका मित्र परस्पर पीठ से पीठ मिलाकर बैठे हैं। आप में से एक व्यक्ति कोई थ्री आकार बनाने के लिए एक जाल पढ़ता है, जबकि दूसरा व्यक्ति इसका प्रतिरूप बनाकर बोले गए थ्री आकार को खींचने या बनाने का प्रयत्न करता है। पंद्रह दशमलव चार, एक सपाट पृष्ठ पर ठोसों को खींचना। आपका यह सपाट पृष्ठ एक कागज़ है। जब आप एक Thos aakar को खींचते हैं तो प्रतिबिंबों को कुछ विकृत यानी टेढ़ा कर दिया जाता है ताकि वे त्रिविमीय दिखाई दें। यह एक दृष्टि भ्रम है। यहाँ आपकी सहायता के लिए दो तकनीकें दी जा रही हैं। पंद्रह दशमलव चार दशमलव एक, तिर्यक या अनियमित चित्र। यहाँ एक घन का चित्र दिया है, आकृति पंद्रह दशमलव एक एक। जब इसे सामने से देखा जाए तो इससे यह स्पष्ट पता चलता है कि एक घन कैसा दिखता है। आप इसके कुछ फलकों को देख नहीं पाते हैं। पृष्ठ दो सौ निन्यानवे। खींचे गए इस चित्र में लंबाई बराबर नहीं है, जबकि घन में यह बराबर होनी चाहिए। फिर भी आप यह पहचान कर लेते हैं कि यह एक घन है। किसी ठोस का ऐसा चित्र एक तिर्यक या अनियमित चित्र ऑब्लिक स्केच कहलाता है। आप ऐसे चित्र किस प्रकार खींच सकते हैं? आइए इसकी तकनीक को सीखने का प्रयत्न करें। आपको एक वर्गांकित यानी रेखांकित या बिंदुकित कागज़ की आवश्यकता है।
प्रारंभ में इस प्रकार के कागज़ पर चित्र खींचने का अभ्यास करने के बाद आप बिना इस प्रकार के कागज़ की सहायता के सादे कागज़ पर ये चित्र सरलता से खींच सकते हैं। आइए एक तीन गुणा तीन गुणा तीन का एक तिर्यक चित्र, एक ऐसा घन जिसका प्रत्येक Kinara तीन इकाई है, खींचने का प्रयत्न करें। आकृति पंद्रह दशमलव एक दो। चरण एक, सामने का Phalak खींचिए। चरण दो, सामने के Phalak का सम्मुख Phalak खींचिए। फलकों के माप बराबर होने चाहिए, परंतु यह चित्र चरण एक के चित्र को कुछ खिसका कर ही बनाया गया है। चरण तीन, संगत कोनों को मिलाइए। चरण चार, छिपे हुए किनारों के लिए चित्र को बिंदुकित रेखाओं का प्रयोग करते हुए पुनः खींचिए। यह एक परंपरा या परिपाटी है। अब अभीष्ट चित्र तैयार है। आकृति पंद्रह दशमलव एक दो। उपरोक्त तिर्यक चित्र में क्या आप निम्नलिखित बातों को देख रहे हैं? एक, सामने के Phalak और उसके सम्मुख Phalak के माप समान हैं तथा दो, घन के किनारे जो बराबर होते हैं चित्र में भी बराबर बराबर प्रतीत होते हैं, यद्यपि इनको बराबर नहीं लिया गया है। पृष्ठ तीन सौ। अब आप एक घनाभ का तिर्यक चित्र बनाने का प्रयास कर सकते हैं। याद रखिए, इस स्थिति में Phalak आयत है। टिप्पणी, आप ऐसे चित्र भी खींच सकते हैं जिनमें माप या मापन दिए हुए ठोस के मापों के अनुसार यानी अनुकूल ही हो। ऐसा करने के लिए हमें एक ऐसे कागज की आवश्यकता होगी जिसे समदूरीक शीट यानी आइसोमेट्रिक शीट अर्थात समान दूरियों वाली शीट कहते हैं। आइए हम एक समदूरीक शीट पर ऐसा घनाभ बनाने का प्रयास करते हैं जिसकी लंबाई चार सेंटीमीटर, चौड़ाई तीन सेंटीमीटर और ऊंचाई तीन सेंटीमीटर है।
पंद्रह दशमलव चार दशमलव दो Samdurik Chitra. क्या आपने एक समदूरीक बिंदुकित शीट देखी है? इसका एक प्रतिदर्श यानी सैंपल इस पुस्तक के अंत में दिया है। इस प्रकार की शीट में पूरा कागज अर्थात स्वयं यह शीट बिंदुकित रेखाओं से बने छोटे-छोटे समबाहु त्रिभुजों में बंट जाता है। ऐसे चित्र खींचने के लिए जिनके माप दिए हुए ठोस की मापों के अनुसार हों, हम इन बिंदुकित समदूरीक शीटों का प्रयोग कर सकते हैं। आइए विमाओं चार गुणा चार गुणा चार वाले एक घनाभ, जिसका अर्थ है कि इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः चार, तीन और तीन इकाइयों की हैं, का एक समदूरीक चित्र बनाने का प्रयत्न करें। आकृति पंद्रह दशमलव एक तीन। चरण एक। सामने वाला Phalak दर्शाने के लिए चार गुणा तीन मापों का एक आयत खींचिए। चरण दो। आयत के चारों कोनों से लंबाई तीन इकाई वाले चार रेखाखंड खींचिए। चरण तीन। सुमेलित कोनों को उपयुक्त रेखाखंडों से मिलाइए। चरण चार। यह घनाभ का एक समदूरीक चित्र है। आकृति पंद्रह दशमलव एक तीन। ध्यान दीजिए कि एक समदूरीक चित्र में मापन ठीक यानी यथार्थ में ठोस की दी हुई मापों के होते हैं, जबकि तिर्यक चित्र की स्थिति में ऐसा नहीं होता है। उदाहरण एक, यहाँ किसी घनाभ का एक तिर्यक चित्र दिया है। आकृति पंद्रह दशमलव एक चार एक। इस चित्र से मिलान करने वाला एक समदूरीक चित्र खींचिए। हल। इसका हल आकृति पंद्रह दशमलव एक चार दो में चित्र खींचकर दर्शाया गया है। ध्यान दीजिए कि किस प्रकार मापों के अनुसार चित्र खींचा गया है। पृष्ठ तीन सौ एक। आपने एक लंबाई, दो चौड़ाई और तीन ऊंचाई में से प्रत्येक के अनुदिश कितनी कितनी इकाइयां ली हैं? क्या ये तिर्यक चित्र में दर्शाई गई इकाइयों से सुमेलित हैं?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।